नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है INVEST right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में Sebi की तरफ से एक जो नया प्रस्ताव आया है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए, Mutual Fund में निवेश दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। इसको लेकर Sebi भी रोज़ाना कुछ ना कुछ अपने इन्वेस्टर्स के भलाई के लिए सोचते रहते हैं, कुछ ना कुछ नियम यहाँ पर बनाने की कोशिश Sebi द्वारा की जाती है। देखिए, Sebi द्वारा यहाँ जो भी कोशिश की जाती है आपके हितों को ध्यान में रखते हुए की जाती है, ताकि निवेशकों को किसी तरह का नुकसान ना हो, किसी तरह की उनको दिक्कतें झेलनी ना पड़े। अभी Sebi की तरफ से जो नया यहाँ पर एक प्रस्ताव निकल कर आ रहा है वो ये आ रहा है कि Mutual Fund में किस Mutual Fund में कितना Risk है उसको कलर से बताया जाए। जैसे कि जिस Mutual Fund में ज़्यादा Risk है उसको रेड कलर से इंडिकेट किया जाए, जिस Mutual Fund में बिल्कुल लो Risk है उसको ग्रीन कलर से इंडिकेट किया जाए। तो इस तरह का प्रस्ताव अभी Sebi ने निकाला है। लोगों की राय इसके बारे में पूछी जा रही है कि क्या ऐसा करना चाहिए। देखिए, अगर ऐसा हो जाता है तो कहीं ना कहीं निवेशकों को इससे फ़ायदा होगा। कुछ जो नए निवेशक होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा जानकारी Mutual Fund के बारे में नहीं होती, बहुत जल्दी वो निवेश स्टार्ट कर देते हैं, किसी के कहने से कर देते हैं, Risk को वो समझ नहीं पाते। तो शायद ये जो रंगों वाली स्कीम ये Sebi लेकर आने वाले हैं, इससे शायद उनको बेनिफिट मिले। देखिए, ये बहुत ही क्लियरली चीज़ है कि जब भी Sebi कुछ एक नया प्लान, कुछ भी जो नई नियम लेकर आती है तो कहीं ना कहीं निवेशकों के हित को ही ध्यान में रखा जाता है। तो अगर आप लोग Mutual Fund में निवेश करते हैं और जोखिम को नहीं समझ पा रहे हैं तो ये जो नई स्कीम आ रही है इससे शायद आपको थोड़ा सा बेनिफिट हो। आप कलर देखकर समझ सके कि हाँ, मेरा जो पैसा है वो इस Mutual Fund में निवेश है, ये रेड कलर से इंडिकेट हो रहा है या येलो से इंडिकेट हो रहा है या फिर ये ग्रीन से इंडिकेट हो रहा है। देखिए, जैसे समय समय पर जो Mutual Fund के Risk को अगर फंड मैनेजर एडजस्ट करते हैं तो वो कलर भी वहाँ पर चेंज किया जाएगा, ताकि आप लोगों को किसी भी तरह की असुविधा ना हो, किसी भी तरह के आप कितनी आपकी Risk क्षमता है उसके हिसाब से आप निवेश कर सकें। क्योंकि देखिए, Mutual Fund में निवेश अब धीरे-धीरे बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। काफ़ी लोग Mutual Fund के बारे में जागरूक हुए हैं। एसआईपी के थ्रू, लमसम के थ्रू काफ़ी पैसा Mutual Fund में लोग निवेश भी कर रहे हैं, क्योंकि Mutual Fund से लोगों ने देखा है कि हाँ, लॉन्ग टर्म में यहाँ से बहुत अच्छे रिटर्न्स बनते हैं, इसलिए अब धीरे-धीरे निवेश यहाँ बढ़ता जा रहा है। देखिए, थोड़ा सा मैं आपको और एक स्लाइड के माध्यम से दिखाना चाहूँगा। देखिए, यहाँ बताया गया है कि रंगों को देखकर आप पहचान कर पाएंगे कि किस Mutual Fund में कितना Risk है। थोड़े से कलर मैंने आपको यहाँ दिखाने की कोशिश की है। देखिए, ग्रीन कलर से इंडिकेट किया जाएगा कि ये Risk फ्री इन्वेस्टमेंट है और रेड कलर से इंडिकेट किया जाएगा कि ये सबसे ज़्यादा रिस्की Mutual Fund है। तो आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा कि Sebi की तरफ से जो सुझाव मांगे जा रहे हैं इस स्कीम के लिए, इस नियम के लिए, वो कैसे हैं। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि हाँ, इस तरह से ये एक अच्छी चीज़ Sebi के द्वारा यहाँ लागू की जा सकती है, तो आप लोग भी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा क्या ये Sebi के द्वारा जो किया जा रहा है ये ठीक रहेगा या फिर जैसा चल रहा था वैसा चलने दें। क्योंकि देखिए, रिस्कोमीटर तो अभी भी हर एक Mutual Fund में दिखाया जाता है। रिस्कोमीटर से भी लोग समझ सकते हैं कि ये लो Risk है, मॉडरेट Risk है या फिर ये वेरी हाई Risk कैटेगरी में आता है। लेकिन ये कलर के माध्यम से समझने वाला जो तरीका रहेगा ये बहुत ईजी हो जाएगा। इससे और भी जल्दी आप समझ पाएंगे कि आपका पैसा कितने Risk में निवेश किया जा रहा है।
तो अगर आप लोग भी Mutual Fund में निवेश करते हैं और रिस्क को समझने में थोड़ा सा भी कंफ्यूज रहते हैं कि मेरा जो पैसा है वो किस स्कीम में निवेश है, कितना रिस्क है, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि रिस्कोमीटर के हिसाब से समझने में आपको ज़्यादा ईजी लगता है या फिर ये कलर से पहचानने में आपको ज़्यादा ईजी लगेगा। बाकी Sebi की कुछ भी नई अपडेट आती है मैं आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर आप लोगों के लिए मैं लेकर आऊँगा। तो दोस्तों यही आज की वीडियो का टॉपिक था कि Sebi की तरफ से जो नए सुझाव मांगे जा रहे हैं इस स्कीम को लेकर, इस नए प्लान को लेकर, वो कैसे हैं। उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको अच्छा लगा होगा। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।